Dulhan बनना हर एक महिला का सपना होता है और होने वाली Dulhan हमेशा यही चाहती है कि वो अपने शादी में सबसे सुंदर दिखे। अपनी त्वचा को परफेक्ट बनाने के लिए जो है आपको उसका पूरा ध्यान रखना चाहिए। आ, शादी के काम से कम कम से कम जो है आपको एक महीना या दो महीना पहले ही जो है आपको अपनी skin का ध्यान रखना चाहिए, ताकि आप जो है शादी के टाइम पे बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और बहुत ही ज़्यादा नेचुरल ग्लोइंग और बहुत ज़्यादा स्मार्ट और बहुत अच्छा निखार जो है आपके फेस पे आए। तो आपको क्या क्या चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए दोस्तों, वो भी मैं आपको बताऊंगी, और आपको क्या क्या चीज़ें जो है यूज़ करनी चाहिए वो भी मैं आपको बताऊंगी, और किस तरह की जो है आपको डाइट फॉलो करनी चाहिए उसके बारे में भी दोस्तों इस वीडियो में बताऊंगी। तो आपको क्या करना है दोस्तों, आपको एक तो अच्छा खाना खाएं। जब भी आपकी शादी होने वाली होती है, कोई भी लड़की की शादी हो रही होती है, तो वो यही चाहती है कि हम जो है, मैं जो है शादी में बहुत ही ज़्यादा अलग ही जो है मेरा फेस और अलग ही मेरा makeup हो, सबसे अलग जो है मैं लगूं, और हर एक का जो है जो भी आ, कोई भी देखने के लिए आता है Dulhan को ही मेन जो है देखते हैं कि किस तरह का makeup जो है Dulhan के ऊपर हो रहा है या क्या वो लगा रही है, किस तरह की उसकी त्वचा है और कितनी स्मार्ट वो लग रही है। तो हर कोई यही चाहता है। तो अगर आप भी चाहते हैं तो आपने क्या करना है, एक तो अच्छा खाना खाएं, नेचुरल डाइट पूरी लें और खूब सारा पानी पिएं, थोड़ी सी एक्सरसाइज भी करें और रोज़ उपटन लगाना शुरू कर दें। मैं अभी आपके साथ एक बहुत ही आसान और असरदार जो है उपटन विधि भी शेयर करूंगी। इसमें आपको बताऊंगी कि अगर आप अपने चेहरे के को जो है इस उपटन को लगाते हैं नियमित रूप से जो है आपको इस्तेमाल इसको करना है, तो आपके जो फेस के ऊपर झाइयाँ हैं या सनटैन है, पिंपल्स हैं, दाग है, अनचाहे बाल हैं, ये सब जो है धीरे धीरे ख़त्म हो जाएंगे, धीरे धीरे जो है अपने आप ही रिमूव हो जाएंगे। तो आपको जो है अपना बिल्कुल ध्यान रखना है और निखार बहुत ही अच्छा आपको इस विधि को यूज़ करने के बाद बहुत ही अच्छा जो है निखार आपके फेस पे आ जाएगा। तो आपने क्या करना है दोस्तों, उपटन बनाने के लिए क्या क्या चीज़ें यूज़ करनी है, उसमें आपको चाहिए, आपने ले लेना है दो चम्मच चावल का आटा। चावल का आटा लें दो चम्मच और एक चम्मच जो है आपने इसके अंदर बेसन मिला लेना है, एक चम्मच आपने बेसन ले लेना है और जो है उड़द की दाल का आटा, थोड़ा सा उड़द की दाल, जैसे एक चम्मच आपने उड़द की दाल का पाउडर बना लेना है, वो ले लेना है। मसूर की दाल का पाउडर एक चम्मच, और जो है बादाम पाउडर, पीसी हुई बादाम आपने लेनी है, उनका बिल्कुल पाउडर बना के जो है एक चम्मच या आधा चम्मच जो है आपने बादाम का पाउडर ले लेना है। और जो है आपने ले लेना है एक लाल चंदन का पाउडर। लाल चंदन का पाउडर जो होता है दोस्तों, ये भी आपको किसी भी पंसारी की दुकान पे मिल जाएगा। तो आपने जो है लाल चंदन का पाउडर ले लेना है एक चम्मच, और उसके बाद ले लेना है आपने एक चम्मच के करीब ही हल्दी। इन सारी चीज़ों को मिलाएं और एक एयर टाइट डब्बे में जो है इनको स्टोर कर दें। इनको जो है स्टोर करके रख लें। जैसे आपने अगर ज़्यादा बनाना है तो उस हिसाब से आप जो है इनकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। अगर आपने जो है तुरंत बना के तुरंत ही ले लगाना है तो उस हिसाब से जो है मैंने आपको क्वांटिटी बताई है। अगर आप ज़्यादा लगाना चाहते हो, जैसे आप एक साथ ही बना के जो है इस पाउडर को रख भी सकते हैं। इन चीज़ों को यूज़ करके जो है बना के जो है इनको एयर टाइट डिब्बी में रख लें और उनका यूज़ जो है धीरे धीरे करते जाएँ। आपने क्या करना है, कुछ बातों का ध्यान रखें। अगर आपको त्वचा जो है आपकी ऑयली है तो आपको इसका मिक्सचर जो है दही के साथ बनाना है। अगर आपकी त्वचा जो है रूखी और ड्राई है तो आपका इसका पेस्ट जो है कच्चे दूध के साथ बनाना है। इस पेस्ट को बनाने के लिए दोस्तों आपने जो है अगर आपकी त्वचा जो है बहुत ज़्यादा ऑयली है तो आपको जो है दही के साथ नॉर्मल दही एक दो चम्मच डाल लें और उसका अच्छा गाढ़ा सा पेस्ट बना के जो है तैयार कर लें। अगर आपकी त्वचा बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आपको क्या करना है, कच्चे दूध का और जो है इसमें थोड़ा सा जैतून का तेल या बादाम का तेल जो है मिक्स कर सकते हैं। ये जो है ऑप्शनल है आपके साथ, आपके पास। अगर आप जो है आपके पास जैतून का तेल नहीं है तो आप बादाम का तेल डाल सकते हो। अगर ये भी नहीं है तो आप जो है नारियल का तेल भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। इसका पेस्ट बना के जो है आपने क्या करना है, इसको लगाने के लिए जो है अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लें और हाथों पैरों पे अच्छी तरह से जो है इसको लगा के मसलें। इसको लगाने के बाद जो है इसमें अच्छी तरह से जो है जिस तरह से आप उपटन लगाते हैं उस तरह से लगा के जो है इसका पेस्ट कम से कम पंद्रह बीस मिनट तक रखें फेस पे और उसके बाद जो है इसको रिमूव कर दें। हाथों पैरों पे लगा लें, जहाँ जहाँ आपकी जैसे नेक पे लगा सकते हो आप, हाथ पैर की त्वचा पे लगा सकते हो या फिर आप अपने फेस पे भी लगा सकते हो। तो इन चीज़ों पे, इन जगहों पे जो है आपने अच्छी तरह से इनकी जो है लगा के छोड़ देना है। लगभग बीस मिनट तक इसको लगा के छोड़ दें और उसके बाद जो है इसको धीरे धीरे जो है इनको आ, मसल के जो है आपने आ, मतलब massage करके इसको उतारना है उपटन को, और अपनी त्वचा को जो है आपने ठंडे पानी से जो है इसको वॉश करने, नॉर्मल पानी आपने ले लेना है। आ, तो वो अगर आपके पास जो है आप थोड़ा सा उस इस पानी के अंदर अगर बर्फ़ वाला पानी, थोड़ा ठंडा सा पानी लेते हो तो और भी अच्छा आपके जो है इसका निखार आएगा। आपके यूज़ करने के बाद जो है आपके हाथों पैरों की glowingskin जो है आपको महसूस होगी। तो आप जो है ठंडे पानी से इसको उतार दें। और ये जो है लगभग आपने दोस्तों जब तक आपकी शादी का टाइम जो है आता है तब तक जो है आपने इसको रेगुलर यूज़ करना है। दूसरे एक दिन छोड़ के जो है दूसरे दिन आपने इसको ज़रूर लगाना है। और इससे जो है कोई भी साइड इफ़ेक्ट आपकी skin के ऊपर नहीं होगा, बल्कि आपका फेस जो है और भी अच्छा ग्लो करेगा और बहुत ही अच्छा जो है आपको इसका रिजल्ट मिलेगा। शादी वाले दिन जो है आपके फेस के ऊपर जो एक Dulhan के फेस पे जो ग्लो होता है वो बहुत ही अच्छा आएगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ Like करें, Share करें, कमेंट करें और चैनल को Subscribe करना ना भूलें।